क्या बना रहे हैं आज आप? नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। Welcome to my new vlog. शाम के बज गए हैं पाँच और जैसा कि आपको पता है कि त्योहार आने वाले हैं, होली आने वाली है, तो कुछ ना कुछ खाने के लिए तो चाहिए ही, मीठा या फिर चाट पकौड़े कुछ भी। अब हर त्योहार पे बनाने शुरू कर देंगे। तो आज मैं शुरुआत करती हूँ बनाने की। वैसे तो मैंने रसमलाई भी बनाई थी, मिठाई भी बना दी, क्योंकि जो रसमलाई बनाई थी वो भी दो ही दिन चली, दो भी नहीं चली, एक ही दिन चली। और मिठाई बनाई थी जो उसका बाखर बचा था वो बनाई थी, वो भी एक ही दिन चली। ज़्यादा नहीं, मतलब सब खाते हैं फिर, और हमारे यहाँ मीठा थोड़ा सा ज़्यादा खाते हैं। तो मैं सोच रही कि कुछ ऐसा बना लूँ कि दो चार दिन चल जाए तो और, और ज़्यादा उसमें खर्चा भी ना हो, और त्योहार भी आ रहे हैं जैसा कि, तो सारी चीज़ों की <laughs> को सोचते हुए मैंने सोचा है कि आज मैं मठरी बना लेती हूँ। और बच्चे भी कहते हैं कि मम्मा मीठा खाने का मन करता है, और मुझे खुद ही करता है, मैं बच्चों का क्या नाम लूँ। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं बनाती हूँ मठरी। तो यहाँ देखिए मैंने तैयारी कर ली है, सामान मंगा लिया और अब मैं बनाना शुरू करती हूँ। देखिए क्या क्या सामान लिया है मैंने। यहाँ देखिए ये लिया है रिफाइंड ऑयल, तिल, और ये आटा है गेहूं का, और ये है सूजी। तो चार चीज ली है मैंने, और मुझे लेना है दूध। तो बस अब मैं बनाना शुरू करती हूँ, दिखाती हूँ आपको कैसे कैसे बनाना है। जितना मेरा आटा है इतना ही सेम मैंने सूजी ली है, तिल लिए हैं दो चम्मच, और ये आधा कटोरी के लगभग मैंने लिया है रिफाइंड ऑयल। आप घी भी इसमें यूज कर सकते हैं। तो बनाना शुरू करते हैं फटाफट से।
तो यहाँ मैंने सबसे पहले ले ली है सूजी। सूजी को छान लिया, उसके बाद जो आटा लिया है वो भी छान लूँगी। और इन चीज़ों को ज़रूर छान के ज़रूर बनाएं, क्योंकि कई बार जाला भी लग जाता है या फिर गेहूं वगैरह का दाना आ जाता है। और आटे की जगह आप इसमें मैदा भी यूज कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, लेकिन मैंने आटे से बनाई है क्योंकि आटे की भी बहुत अच्छी बनती है जो मठरी बनती है। और दोनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद फिर मैंने इसमें मिला लिया है तिल, जो सफ़ेद तिल लिए हैं, और फिर मिला लिया है रिफाइंड ऑयल। थोड़ा थोड़ा करके मिलाया है, एक साथ नहीं, जितना भी मुझे लगा कि ज़रूरत है उसी हिसाब से मैंने रिफाइंड इसमें डाल लिया। और अब मुझे इसमें डालनी है पिसी हुई चीनी। और जब मैंने आपको सामान बताया था वो मेरे याद नहीं रही थी लेनी, तो मैं, मैंने जब मतलब डो तैयार किया जब फिर मेरे याद आई यह है बूरा, मार्केट से पिसा हुआ भी मिल जाता है या फिर आप चीनी पीस के इसको तैयार कर सकते हैं। तो ये भी मैंने सेम एक कटोरी लिया है, जितना आटा और सूजी है हमारा सेम इतना ही। तो सभी चीज़ें मिक्स करने के बाद अब मैंने लिया है एक कटोरी दूध। ये नॉर्मल दूध है, ना ये ठंडा है ना ही गर्म है। तो इसको थोड़ा थोड़ा डाल के अब हम करेंगे ये डो तैयार।
ज़्यादा दूध नहीं लगता इसमें, एक कटोरी में से भी बच गया था मेरा, थोड़ा थोड़ा ही डालना है और हमें एक सख्त आटा तैयार करना है, डो मतलब जैसा रोटी का होता है ना उससे थोड़ा सा सख्त। और दो तीन मिनट तक इसको खूब मतलब मथ मथ के सॉफ्ट सा करना है। और जितना ज़्यादा हम मथेंगे इतनी जो हमारी मठरी बनेगी वो कुरकुरी बनेगी।
तो जी जब तक ये आटा होता है तैयार, इसको मैं पंद्रह बीस मिनट के लिए रख दूंगी रेस्ट पे। और जब तक ये तैयार होगा तब तक मैं बना लेती हूँ चाय, क्योंकि चाय पीने का टाइम हो गया, अभी तक चाय नहीं पी। और ये रख दिया मैंने बनने के लिए, इसमें फटाफट से डाल दूँगी चाय पत्ती और अदरक।
और यहाँ देखिए चाय भी बनकर तैयार होगी और मैंने खूब अच्छे से पका दी, क्योंकि चाय जब तक अच्छे से नहीं पकती तो उसका स्वाद नहीं आता। चाहे हम दूध कितना भी डाल लो, पत्ती कितनी भी, लेकिन पकाने का एक अलग ही होता है। तो चाय बन गई है, आ जाइए आप भी, थोड़ी देर रेस्ट भी करेंगे और चाय भी पियेंगे। तो ये हमारा टी टाइम। तो चाय वगैरह पीने के बाद फिर मेरा जो थोड़े बहुत बर्तन वगैरह थे वो भी मैंने कर लिए। और ये लगभग आधा घंटा हो चुका है इसको आटे को रखे हुए और ये सॉफ्ट हो गया। और फिर से मैंने इसको एक दो मिनट के लिए मसल लिया है और जितना हम मसलेंगे इतना ये अच्छा बनेगा। तो यहाँ एक मैंने बड़ी सी लोई इससे ले ली है और बड़ी लोई को एक मतलब स्लेब पे थोड़ा सा ऑयल लगा के तो बड़ी सी एक रोटी बेल लेंगे, थोड़ी मोटी। रोटी से मोटी बेलनी है, रोटी जितनी नहीं, वो हमें अपने ऊपर डिपेंड है हम कितनी मोटी या पतली बनाना चाहते हैं। तो यहाँ देखिए बड़ी सी बना ली मैंने। और आप इसकी शेप किसी भी शेप में इसे काट सकते हैं। मैंने गिलास से काट ली जिससे गोल गोल सर्कल बन जाए। चाहे तो एक एक भी छोटी छोटी लोई बना के एक एक भी बना सकते हैं, या फिर किसी भी शेप में कटोरी से या कोई कटर वगैरह होगा आपके पास उससे आप इस तरह बना सकते हैं। देखिए एक लोई को फैला लिया है रोटी की तरह और फिर गिलास मैंने लिया और उससे तीन चार पीस आराम से निकल गए। तो इसी तरीके से सारी मठरी मैंने तैयार कर दी और वैसे ऐसे ही बना दूंगी, फटाफट तैयार कर लूँगी। और इसमें फिर मैंने लिया है फोग और फोग से दोनों साइड मैंने इनमें छेद कर दिए, मतलब दोनों साइड ही करने हैं क्योंकि अगर हम छेद नहीं करेंगे तो ये फूल जाएंगे, क्योंकि इसमें हमने ऑयल वगैरह अच्छे से डाला हुआ मोण। और अगर इसमें ये दोनों साइड ही करने ज़रूरी है तो ये मैंने कर दिए हैं सभी में जो मट्ठी बना के तैयार की है।
तो यहाँ कुछ मट्ठी मैंने बना ली, सारी नहीं बनाई और रख ली है कढ़ाई गैस पे। और यहाँ पे सबसे मेन मतलब ध्यान हमें रखना है, जो ऑयल है हमारा वो ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और यहाँ देखिए मेरा ऑयल थोड़ा गर्म हो गया था, लेकिन मेरे से ये टूट गई थी। फिर दोबारा इसके पापा ने जब बनाई, फिर ये आ गए थे, ये कहने लगे लाओ मैं बनवा देता हूँ तेरे साथ, तो अकेली मतलब टाइम तो लगता ही है इन चीज़ों में, और दो जन मिल के बनाते हैं तो ज़्यादा अच्छी बनती है। तो यहाँ बस इन्होंने फिर जो ऑयल है थोड़ा गर्म मतलब ठंडा करके तब बनाई है और अलटते पलटते हुए दोनों साइड से सेक लिए हैं। और ये मतलब एक साइड से जब अच्छे से सिक जाए तब हमें इनको पलटनी है, ये नहीं कि डालते ही पलट जाओ पलट दो, और अगर डालते ही पलट देंगे तो ये टूट जाती हैं क्योंकि इनमें सूजी डली हुई है और सूजी फूल जाती है, सॉफ्ट हो जाती है गर्म होने के बाद। तो जब एक साइड से ये सिक जाएंगी तभी हमें इनको पलटनी है।
ये देखिए, हाँ तो मैं तो आपको ही कह रही, मन्ना तो देखो जी ये धर दिया करके जब डाली और इन्होंने फिर ये सेकी, देखो कितनी अच्छी सेक दी।
पड़ी थी ऐसी तो।
तो वही है, अंतर तो है ही। तो मैं तो बना दूंगी, बस ये सेक देंगे फटाफट से।
और इसमें एक ध्यान हमें और रखना है, इनको बिल्कुल तेज़ हमें नहीं सेकना, मतलब जब हल्की हल्का कलर इनका ब्राउन सा होने लगे, कलर थोड़ा चेंज होने लगे, तभी हमें इन्हें निकाल लेना है। अगर हम ज़्यादा तेज़ करके सेकेंगे तो ये बिल्कुल काली पड़ जाती हैं, क्योंकि ये फिर बाहर रखने के बाद भी काफ़ी गर्म होती है, तो ये बाद में इनका कलर हल्का और डार्क हो जाता है। मतलब हमें लाइट कलर होने पे ही इनको बाहर निकालनी है, ज़्यादा डार्क कलर हमें कढ़ाई में नहीं करना, इनका डार्क कलर बाद में अपने आप हो जाता है। तो ये दो तीन चीज़ें इसमें मेन है और बहुत टेस्टी लगी है खा के, मतलब कि इनका जो टेस्ट है बिल्कुल ऐसा जैसा बिस्किट नहीं बनाते सेम ऐसा आ रहा था, और कुरकुरी लग रही थी बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैंने इसमें सूजी भी डाली है, मोण भी, इस वजह से। तो ये देखिए बहुत ही ध्यान से बनाएंगे हम इनको। वैसे तो अगर आटे आटे की होती तो अलट मतलब फटाफट पलट जाती, लेकिन सूजी डाली है उस वजह से ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाती है। और जब हम इनको निकालेंगे तब भी ये सॉफ्ट होंगी, तो इनको एक एक करके ऐसे रख देंगे और मुश्किल से एक या दो मिनट में ये ठंडी हो जाएंगी बिल्कुल, और फिर इनको एक जगह इकट्ठी कर देंगे। तो इसी तरीके से देखिए बिल्कुल आराम से इन्होंने सेकी है। ये फिर बाद में इन्होंने ही सेकी थी, मैं बनाती गई, ये सेकते गए, और मैंने तो एक ही बार डाल ली थी वही सारी, वो मतलब ऑयल ज़्यादा गर्म था और पलट दी थी जल्दी मैंने, तो इसलिए मैं टूट गई थी। तो दोबारा तो खैर ठीक सिक गई थी, लेकिन फिर मैंने इनको भी ऐसे ही बताया कि ऐसा करना, तो इन्होंने भी ऐसे ही सेक ली।
क्या बना रहे हैं आज आप?
पता नहीं क्या बना रहे, सुहाड़ी है, बिस्कुट है, पता नहीं खा के पता ही है,
सबका स्वाद एक साथ है इनमें।
खा के पता लगेगा क्या है।
और ये देखें अभी कितनी अच्छी लग रही है ना बनी हुई। और ये भी बिल्कुल गोल गोल है।
टूट गई।
तो यहाँ दोनों लगे हुए हैं, मैं भी और ये भी अपने अपने काम पर। मैं अपना बेलती गई है और साथ साथ ये सेकते गए। और सेकने में थोड़ा टाइम, बनने में इनमें इतना टाइम नहीं लगता बनाने में, लेकिन सेकने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर ही इनको सेकनी है। और ये देखिए इस बार मैंने थोड़ी सी बड़ी रोटी बनाई है और उसमें मेरे छः सात पीस आराम से निकल गए हैं। तो इसी तरीके से आप इसको बना सकते हैं और फटाफट से बनती है और अच्छी भी लगती है बना के, बहुत टेस्टी लगती है। और ये लगभग मतलब पंद्रह बीस दिन आराम से चल जाएंगी, ये ख़राब नहीं होंगी, ज़्यादा भी चल जाएंगी लेकिन पंद्रह बीस दिन तो आराम से चल जाती है। इनको बैठा मतलब बना के रख लेंगे तो चाय वगैरह जैसे पीते हैं ना, तो उसके साथ ये आराम से खाई जाती है और पेट भी भर जाता है। कई बार ऐसा होता है कि घर में कुछ नहीं होता खाने के लिए, बिस्किट वगैरह, तो चाय के साथ इनको पीते हैं तो छक जाते हैं, अच्छा लगता है। और बहुत ही टेस्टी बन रही थी, कुरकुरी थी एकदम बिल्कुल ठंडी होने के बाद। तो यहाँ देखिए आप देख सकते हैं कि लग रहा कि बिल्कुल नरम है, लेकिन एक मिनट के बाद ही ये बिल्कुल कुरकुरी हो गई थी अच्छे से। तो इसी तरीके से फटाफट बस मैं बनाती गई, ये सेकते गए। तो यहाँ सारी मठरी बन के हो गई है तैयार। ये देखिए बिल्कुल ऐसे लग रही जैसे बिस्किट नहीं होते, सेम देखने में। और आपको मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ ऐसी मठरी आपको बाज़ार में बिल्कुल नहीं मिलेगी। और बिल्कुल देखने से ऐसे लग रही जैसे बिस्किट, और बिल्कुल सॉफ्ट और कुरकुरी है। तो आप भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। और बिल्कुल फ्रेश घर की हैं तो फ्रेश ही होंगी, बाज़ार से लेते हैं तो पता नहीं क्या क्या मिला होता है उनमें। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें।
तो जी देखिए मठरी बनके हो गई है तैयार, बिल्कुल एकदम ये बिल्कुल ऐसे लग रही जैसे बिस्किट नहीं होते, बिल्कुल ऐसे, और बहुत ज्यादा कुरकुरी बन गई, बिल्कुल एकदम फर्स्ट क्लास। देखिए मैं आपको आवाज भी सुना देती हूँ, ये देखो देखो टूटने की भी आवाज आ रही।
बिल्कुल अंदर तक बिल्कुल अच्छे से सिक रही, देखिए यूं नहीं है कि कच्ची सी है, बिल्कुल अच्छे से सिकी हुई अंदर तक, देखो। और बिल्कुल कुरकुरी बन रही और टेस्टी लग रही। सबने टेस्ट करके देख लिया है तो बहुत टेस्टी बन रही। और आप भी इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राई करके देखना, बहुत अच्छी लगी। बिस्किट का बिस्किट और मठरी की मठरी। और मैंने थोड़ी ज्यादा सी बना ली, कई दिन चल जाएंगे, अन्नी तो, <laughs> तो सभी यूं कहते रहे मीठा नहीं है कुछ खाने को, तो आज मीठा मैंने बना दिया, कई दिन का काम इसमें चल जाएगा। तो जी खाना तो हमारा हो गया है और अब है मेरे पास टाइम, थोड़ी देर मैंने रेस्ट भी कर लिया। तो अब मैं कपड़े रख देती हूँ क्योंकि सर्दी अब जा चुकी है और जो पूरी बाजू के कपड़े वो निकाल दूंगी और सर्दियों के रख दूंगी बेड में। तो अलमारी ऐसे ही भरी पड़ी, मैं दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए पूरी अलमारी ऐसे ही भरी पड़ी है और मैं कई दिन से सोच रही कि रखूंगी रखूंगी, बस लगाई भी नहीं, इसीलिए कि ये कपड़े मुझे रखने हैं सारे उठा के। तो फटाफट से जो गर्म कपड़े हैं वे रख दूंगी बेड में उठा के, और जो मतलब अब पहनने के इस मौसम में वे निकाल लूंगी। तो जी देखिए मैंने लगा दी है अलमारी पूरी अच्छी तरीके से, जो गर्म कपड़े थे वो निकाल दिए, बस एक एक दो दो रखे हैं, और जो पूरी बाजू के कपड़े वो अभी निकाले हैं। बिल्कुल गर्मी के तो नहीं निकाले अभी हाफ बाजू के, क्योंकि अभी इतनी गर्मी भी नहीं हुई, तो फुल स्लीव वाले कपड़े मैंने निकाल दिए, बच्चों के भी अपने भी। तो यहाँ लगा दिए हैं सारे कपड़े। और देखिए बेड में भी मैंने पूरे सेट कर दिए गर्म कपड़े सारे जितने थे वो इसके अंदर रख दिए, ऊपर से मैंने सोल कवर कर दी जिससे कि ये खराब ना हो। अब बस इन्हें जब नेक्स्ट सर्दी आएगी तभी निकाल लूंगी। और ये है अभी जो हाफ स्लीव कपड़े हैं, मतलब अभी इनकी जरूरत पड़ेगी, वो मैंने बाहर रख दिए। जैसे ये निकाल लूंगी ये रख दूंगी उठा के, तो उसी हिसाब से मैं सेट कर दूंगी। और इधर थोड़े छोटे मोटे जो सामान है मेरे बैग वगैरह वो रख दिए मैंने। और बस वो इसलिए कि मेरे से ना झुक के ज़्यादा काम नहीं होता, और अब काफ़ी देर हो गए, आधे घंटा सारा लग गया मुझे इसमें ही, और जो कमर में मेरे दर्द होना शुरू हो गया। तो अगर ज़्यादा करूँगी तो फिर ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, तो थोड़ा थोड़ा करके ही करूँगी। एक साइड का बेड बिल्कुल सेट हो गया मेरा, अब दूसरी साइड का कल या परसों करूँगी। तो धीरे धीरे करके ही सारा सेट कर दूंगी, इतना ज़्यादा तो है नहीं, बस जैसा हमारे तो हो गए, बच्चों के भी हो गए, और बस गुड्डू के पापा के रह गए अभी कपड़े सेट करने, और कन्हैया के रह गए, तो वे एक दो दिन में कर दूंगी मैं। तो जी बस फिर और काम करूंगी अब।